कितो सो दानी भूप धरम को अरू मुप योरू नए कोई तेरी सो सो को सनसद बादी के करी रहे लोग बड़ा कितो सो दानी भूप धरम को अरू नए कोई योरू नए कोई तेरी सो सो को सनसद बादी के करी रहे लोग बड़ाई सोई जो रे दोनों आत कई यो बात महरे कचु हो ही तुम जो मागों महराज दिये हम सोई जब अब दिया महराज माफ करना तो नहीं है फिर भी अगर आप कुछ आस को लेके आये हैं तो हम आपको निराज नहीं बेदें यहां तो सुकर का सिकार करते करते हम बड़ी धूर ठक निकला हैं यहां पर तो मेरे पास में कुछ भी नहीं है आप हमारे साथ घर पर चलो आप जो बताएंगे हम आपको दे देंगे बिस्वा में तरजी कहते हैं इसका मतलब यह है तुम यह सोच रहे हो कि हमें धंदौलत की जरूरत है अरे नहीं और फिर खजाने का मालिक जिस जगह पर होता है खजाना तो इसके साथ नहीं होता है बोले महाराज गाने का नहीं कुछ भी नहीं है केबल कुझी और लगाव तो कोई बात नहीं है यहां तुम्हारे पास में कुझी और लगाम है तो तुम ऐसा करो कुझी और लगामी दान में दे दो बागी घर चले के दे देना है लेकिन एक बात है हमारे शकलब के पढ़ाई की दचना साथ भार सोना है वो तुमें पहले देनी पड़ेगी को साथ में लेकर के जब घर पर आए एक नौकर को इसारा कर दिया बोले ऐसा घरो महतमा को सोना निकाले के दे दो तो विस्वामितर जी कहते है हरे सन थोड़ा मेरी तर्भ देखो आग्या किसे दे रहे है तको साये धेची कोई सारे में और आग्याती सोना लाने की वोगा यांगा जिनो ये जारे में आग्या पी सोना लाने की सोई पिस्णा पित्र ने मुझी गाई के तब कई दई बात थी काम एक नौकर को सारा दिया बुले मा तुमा को सोना निकाल करके दे दो तो विस्णा में पित्र जी कहते हैं हरस्ण ये वाद पाद खेना खाता सब कुन्दी लगा मत निर्बर है ये चल्मा मेरी जल्मा है ये लोकर मेरा लोकर झाल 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 झाल